आज श्री कृष्ण का पाँच हजार दो सौ उनचासवां जन्मोत्सव है। रात के आठवें मुहूर्त में भगवान का जन्म हुआ था, इसलिए आज रात बारह बजकर पाँच मिनट के बाद बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक मथुरा, वृंदावन, द्वारका, नाथद्वारा और इस्कॉन मंदिरों में श्री कृष्ण जन्म पर्व मनेगा। लोग अपने घरों में भी इस समय श्री कृष्ण जन्मोत्सव मनाएंगे। आधी रात के मुहूर्त के साथ ही पूजा के लिए दिन भर में कुल पांच मुहूर्त रहेंगे। इस त्यौहार पर आठ बड़े शुभ योग भी बन रहे हैं। पिछला 400 साल में ऐसा आज तक नहीं हुआ, इसलिए ये जन्माष्टमी पर्व काफ़ी खास है। जन्माष्टमी की पूजा विधि पर अगर नज़र डालें तो सबसे पहले गणेश जी को स्नान करवाएं, वस्त्र चढ़ाएं, फल फूल चावल आदि चीज़ें चढ़ाएं, धूप दीप जलाएं, क्लीं कृष्णाय नमः मंत्र बोलते हुए श्री कृष्ण की पूजा करें, शुद्ध जल और पंचामृत से अभिषेक करें, भगवान को जनेऊ चढ़ाएं, चंदन, चावल, अबीर और गुलाल चढ़ाएं, नए कपड़े पहनाकर आभूषण से सजाएं, हार, फूल, फल और तुलसी पत्र चढ़ाएं, सूखे मेवे, मिठाई, माखन मिश्री का नैवेद्य लगाएं और पान चढ़ाएं, धूप दीप जलाएं, नारियल पर पैसे रखकर दक्षिणा अर्पित करें और भगवान को झूला झुलाएं, चंद्रमा को अर्घ दें, बलराम, यशोदा माता और गाय की मूर्ति की इसी तरह पूजा करें, कपूर जलाकर आरती करें। इसके बाद परिक्रमा करें। पूजा में हुई अनजानी भूल के लिए क्षमा याचना करें। आखिर में प्रसाद लें और बांट दें। फिर भजन और कीर्तन करें। 19 अगस्त को महालक्ष्मी, बुधादित्य, ध्रुव और छत्र नाम के शुभ योग रहेंगे। साथ ही कुलदीपक, भारती, हर्ष और संकृति नाम के राजयोग बन रहे हैं। इस तरह जन्माष्टमी पर इन आठ योगों का महासंयोग पिछले चार सालों में नहीं बना। इन योगों में पूजा करने से पुण्य फल और बढ़ जाएगा। खरीदारी और नई शुरुआत के लिए पूरा दिन शुभ है। ये परंपरा सेहत के नज़रिए से भी खास है, क्योंकि इस पर्व पर बारिश का मौसम हो। इस मौसम में खाना देरी से और कम पचता है, इस कारण बीमारियां होने की आशंका बढ़ जाती है। यही वजह है कि व्रत उपवास करने से मेटाबॉलिज्म मजबूत होता है और सेहत में भी सुधार होता है। पुराणों में कहा गया है कि इस दिन बिना अन्न खाए भगवान कृष्ण की पूजा करने से पिछले तीन जन्मों के पाप खत्म हो जाते हैं, साथ ही मनोकामनाएं भी पूर्ण होती है। जन्माष्टमी पर उपवास के साथ श्री कृष्ण की पूजा की जाती है। अष्टमी को जया तिथि भी कहते हैं, यानी यह जीत दिलाने वाली तिथि है। इस उपवास से सभी कामों में जीत मिलती है।
उपवास इसलिए ताकि भगवान की पूजा करते समय मन, शरीर और विचार शुद्ध रहे। रोग, कष्ट और दरिद्रता खत्म होती है। कृष्ण सुख और समृद्धि देते हैं। जन्माष्टमी के ब्रह्म मुहूर्त से अगले दिन ब्रह्म मुहूर्त तक व्रत करना चाहिए। इसके बाद अगले दिन रोहिणी नक्षत्र खत्म होने पर व्रत खोलने का विधान शास्त्रों में बताया गया है। हालांकि कुछ लोग रात में 12 बजे के बाद ही व्रत पूरा कर देते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। जानकारों का कहना है कि कोई व्रत अंग्रेजी कैलेंडर की तारीख से नहीं बल्कि सूर्योदय से अगले सूर्योदय तक रहता है।
अपने इलाके की खबरों को जानने के लिए YUVA SHAKTI चैनल को सब्सक्राइब करें।